दोस्तों नमस्कार दोस्तों, मैं रौनक खान और आप सबका स्वागत है khan old furniture पे। जहाँ दोस्तों आपको पता है मेरा सेकंड हैंड फर्नीचर काम है और मैं कोठी से सेकंड हैंड फर्नीचर उठाता हूँ, उसे मॉडिफाई करके आप लोगों तक बहुत ही सस्ते दाम में पहुँचाता हूँ। दोस्तों टाइम टाइम पे मेरा एक सीरीज़ चल रहा है जिसमें मैं ये बताता हूँ कि, कि जो सीरीज़ का नाम है मेरा फर्नीचर रखने का ढंग सीखे khan old furniture के संग। तो दोस्तों आज मैं इसके तहत मैं जो आपको दिखाने के लिए लेकर आया हूँ, मैं आपको mattress की डीपली जानकारी देने के लिए आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, मैट mattress के बिल्कुल डीपली के mattress में आखिर लगता कैसे, क्या चीज़ है, और उसमें ठंडा और गर्म का आपने बहुत सुना होगा कि कि mattress एक तरफ से ठंडा होता है, एक तरफ से गर्म होता है। तो दोस्तों कभी सोचा है आपने कि ये ठंडा और गर्म आखिर होता कैसे है, इसमें क्या डाला जाता है कि ये सर्दियों में गर्म और और गर्मियों में ठंडा हो जाता है। तो आइए मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो होने वाला है ये। तो इसमें आप जानिएगा कि आखिर mattress में क्या यूज़ होता है और किसे ठंडा और किसे गर्म बोलते हैं। तो मैं शुरू करता हूँ दोस्तों, दिखाता हूँ मैं आपको पहले मैं। देखिए दोस्तों, ये आप देख रहे होंगे वाइट कलर है, ये जो वाइट कलर का आप जो देख रहे हैं दोस्तों, बिल्कुल आपको फॉर्म के जैसा एहसास हो रहा होगा ये कि फॉर्म है, पर दोस्तों ये फॉर्म नहीं है, इसको हिटलोन बोलते हैं। जी हाँ, हिटलोन है ये, ये फॉर्म के ही लुक में रहता है ये। और ये चार इंची, दो इंची, एक इंची, तीन इंची हर साइज़ में अवेलेबल होता है और इसकी लंबाई चार फुट, छः फुट हर तरीके का होता है। तो ये जो मिल रहा है, ये आप देख रहे हैं, जो आप जिसे hitlon बोलते हैं, ये फॉर्म में डाला जाता है, mattress में डाला जाता है और इसे इसे गर्म तासीर पे जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये गर्म कहलाता है और इसी के अंदर ही यूज़ होता है फॉर्म। आप देख सकते हैं ये वाला फॉर्म। तो दोस्तों ये भी हर साइज़ में अवेलेबल होता है और इसका भी जो थिकनेस एक इंची, दो इंची, पाँच इंची, चार इंची हर साइज़ में मिल जाएगा ये। तो ये और ये दोनों कॉम्बिनेशन होकर दोस्तों, ये फॉर्म और हिटलोन कॉम्बिनेशन होकर ये mattress एक तैयार होता है। किस तरीके का हो जाता है, इस तरीके का mattress तैयार हो जाता है, आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ये। तो इसमें फैब्रिक वगैरह चेंज करके ये mattress इसको तैयार कर दिया जाता है। तो तो इसको आप अगर मान के चलिए कि अगर आप सर्दियों में हैं, अगर आपको को ठंड लग रही है अगर सर्दियों में, तो आप इस साइड से बिछाएंगे तो ये गर्म कहलाएगा, ठीक है। और गर्मियों में आप उल्टा करके बिछाएंगे फॉर्म की तरफ से तो ये ठंडा कहलाएगा। इसीलिए बोला जाता है फॉर्म को, फॉर्म में कि ठंडा और गर्म क्या होता है। तो आप देख सकते हैं, जैसे आप ये देख रहे हैं ना, हिटलोन और ये फॉर्म ये मिक्स करके बनाया गया, आप देख सकते हैं बिल्कुल। तो इसीलिए अब इसमें क्या फैब्रिक वैब्रिक चेंज हो जाएगा तो ये ठंडा और गर्म फॉर्म कहलाने लगेगा। तो ये इसी तरीके से ये अवेलेबल होता है, जिसे mattress में हम लोग बोलते हैं ठंडा या गर्म mattress. तो आप समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है कि कि mattress में ठंडा और गर्म किसको कहा जाता है। तो ये मेरा छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, जानकारी था। अगर अच्छा लगा हो आपको और इसी तरीके की बेहतर इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए हो तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरीके के बेहतरीन इन्फॉर्मेशन आप लोगों को टाइम टाइम पे मिलता रहे। दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।